और वो भी डीप क्लीनिंग। क्षमा का सागर मतलब डीप इनसाइड कहीं कोने में भी। तो दिवाली का मतलब ही क्या है, डीप क्लीनिंग होती है ना, स्पेशल। वैसे तो त्योहार है लेकिन क्लीनिंग का स्टार्ट है, स्टार्टिंग ही क्लीनिंग से। तो इसी तरह कुछ भी किसी आत्मा के प्रति अगर कुछ है कोने में कहीं भी रखा हुआ है, रखा होने का सिम्टम होगा कि आज भी अगर उस इंसिडेंट को याद करो तो वो फील होता है। और चलो अज्ञान काल में तो कभी आँखों में पानी भी आ जाता है, वो इंसिडेंट को अगर याद करो, उस तरह के बर्ताव को याद करो, तो प्रूव्ड है कि अभी तक क्षमा नहीं किया, मतलब क्लीनिंग हुई नहीं है। तो अभी जब उस याद याद करना है, मेमोरी से नहीं जाएगी वो इंसिडेंट, लेकिन अब जैसे ही वो इंसिडेंट याद आए, क्या संकल्प आए, बहुत अच्छा हुआ, इसके कारण अगर कुछ रॉन्ग ऐसा है बाबा मुझे मिला, इसके कारण मुझे धारणाओं में पक्का निश्चय हो गया, और इसलिए उस इंसिडेंट की बहुत बहुत क्या बोलते हैं उसको, शुभ कामना, कॉन्ग्रेचुलेशंस कि तुम्हारे कारण। तो ऐसा अगर फीलिंग आती है, ये फीलिंग से कनेक्टेड है, ये इवन बोलने से भी नहीं, नहीं मेरा, मेरा तो कुछ, मुझे किसी के साथ कुछ भी नहीं, ये बोलने के साथ नहीं है। तो इसलिए ये क्षमा करने का संस्कार इसको कहेंगे। शुभ भावना हमारी वैसी की वैसी है बरकरार, और मतलब हंड्रेड परसेंट उसके लिए कल्याण की भावना। कभी भी ये संकल्प अभी आज के समय, उस समय आया होगा ठीक है, लेकिन आज के समय ऐसा फील हो कि नहीं, बहुत बहुत फायदा हुआ, हंड्रेड परसेंट शुभ भावना, तब कहेंगे क्षमा किसी भी सोल के लिए। और वही भावना एक शिक्षा है, और मतलब वो भावना हो और इनके ऐसी कुछ बात और शिक्षा देना है, शुभ भावना कंप्लीट और फिर शिक्षा देना, इसको कहेंगे लवफुल के साथ लॉफुल। नहीं तो फिर क्या होता है, हम कहते हैं बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस, बैलेंस का भी बहुत रॉन्ग इंटरप्रिटेशन हो जाता है ना। तो बैलेंस का मतलब है थोड़ा फिफ्टी परसेंट वो, तभी तो बोलेंगे फिफ्टी परसेंट क्रोध, फिफ्टी परसेंट लव, बैलेंस हो गया। बैलेंस हो गया या सेट ऑफ हो गया? हम्म, मनोज भाई, बैलेंस है या सेट ऑफ है?
तो कुछ कमाई नहीं है ना फिर तो ऐसे लवफुल और लॉफुल में। तो फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट नहीं है, कंप्लीट ये। हाँ, फिर जो भी अथॉरिटेटिव वे से आपको, लेकिन शुभ भावना की फीलिंग इतनी सी भी कम ना हो। और ये है दुआएँ देना, तब कहेंगे, तब वो दुआएँ निकलती है ना। दुआएँ देना भी नहीं होता है, निकलता है। निकल निकलने के लिए एक होता है वर्दी होना दूसरे को, दूसरा है आत्माएँ आशीर्वाद पात्र होती है और हम दुआएँ देती है। ये देने का संकल्प ही क्या है, दीपक जलाना। दीपक का मीनिंग हमेशा कहते हैं ना, शिवानी बहन इस पर बहुत फोकस करती, दिया, दे दे दिया, तो हमारा देना और फिर बाबा, तब कहेंगे बाबा करा रहा है। क्योंकि अगर मैं खुद संकल्प है मैं दे रही हूँ, तब फिर तो बाबा नहीं करा रहा है ना। तो ये है क्लीनलीनेस हो गई। ये क्लीनलीनेस किसकी हो गई? क्योंकि अभी तो कुछ दिन ही नहीं है दिवाली, और इसके बाद फिर आह्वान। इसलिए महालक्ष्मी का आह्वान, महालक्ष्मी, महादुर्गा नहीं बोला, महागायत्री नहीं बोला, महालक्ष्मी के लिए बोला। तो जब इस तरह की डीप क्लीनिंग हो जाती है, तो अभी तीन दिन, तो हम कल से विशेष रूप से करेंगे होमवर्क, वो कल बताएँगे महालक्ष्मी का आह्वान, फिर हम दिवाली मनाएँगे। ऐसी आत्माएँ फिर वो दिवाली मनाएँगे। तो ये है करण करावनहार बाबा। होमवर्क चल रहा है, करण करावनहार। मैं आत्मा करावनहार और मैं आत्मा करणहार, दो तरह का होमवर्क है। करावनहार, चलो ऑर्डर दो, नहीं करना है, ये नहीं संकल्प करना है, ये नहीं सोचना है, ये है करावनहार। करावनहार में भी मजा आता है, मालिक बनने के लिए किसका इच्छा नहीं होती है। बड़ा पोजीशन हो, वेट ही करते रहते हैं। एक दिन का मॉनिटर भी बना दिया जाए क्लास को, तो एक्टिंग मॉनिटर एक छह साल के बच्चे को कितना मजा आएगा। <laughs> तो ये करावनहार, क्योंकि मैं करा रही हूँ, और यही संतुष्टि है। तो जब हम कराते हैं ना, हम करते हैं ना दास बन के, क्यों मन के अकॉर्डिंग जाने से दुनिया में असंतुष्टि का एक नेचर बना हुआ है हर आत्मा का, क्योंकि वो करणहार है, मन उसको करा रहा है। जब करावनहार होगा तो वो संतुष्टि की फीलिंग, अब अपनी पोजीशन में बैठे तो अच्छा लगता है, दूसरा मेरा पोजीशन लेगा तो नेचुरल है, असंतुष्टि होगी। ये है करणहार करावनहार। कितना है, थर्टी टाइम्स रखना चाहिए, हंड्रेड टाइम्स रखना चाहिए? <laughs> जितनी बार भी याद आए मैं, हाँ, करावनहार, बाबा करा रहा है, गिफ्ट्स दे रहा है। कौन दे रहा है? हम्म, गिफ्ट्स दे रहा है, कौन दे रहा है? बाबा। मैं नहीं दे रही हूँ, कुछ कुछ प्रोग्राम करने हैं, ये बाबा करा है। रॉन्ग नहीं, बाबा करा रहा है, ये बाबा करा रहा है, बाबा करा रहा है। तो क्या हो जाएगा? पावरफुल। ओके जी।